देखा यहां पर विप्ते भी यह प्रास्फर्मर सारे ओईल कुल्ड है तो सारे ओईल क्या काम करता है कि यह काम करता है कि यह काम करता है अगर उसके कोई मोस्टर आ गया नम नहीं आ गई तो वाइंडिंग खराब तो चैस्ट करना अपने पहले तेस्ट करने के लिए वाइट यहां पर किसे टेस्ट करता है यहां पर अनुद कि यह आपने देखा इसमें ट्रास्पार्मर ओइल सेंपल लेकर कि इसमें रखा हुआ है यहां पर यह दो इलेक्ट्रोड है अपने इन डोनों में हाई वोल्टेज देंगे कि अधिक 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 वोल्ट वोल्ट यह चाहिए और इसके बाद एक इसके आएग जिसमें यह इसकी दूरी पर भी शॉर्ट होना शुरू हो जाता है तो यह मालूब पर जाते है कि इसकी जो ऑईल की एक वो इतने वोल्ट सेंग करने कि उससे अधिक वोल्ट यह नहीं कर सकता है इसको फिल्टर करना पड़ता है इसमें नमी आ गई है तो वो कम वोल्टेज पर भी श्रिक मार जाएगा अब यह डिस्टेंस कैसे इसके लिए इसको भोलते है ये दोनों इलेक्ट रॉट के बीच में यहां ऐसे देख करके दोनों की दूरी सेट भी जाती है कि यह वोड्र और रखे गये हैं और और वह वोटेज्ग बढ़ाते जाते हैं जब तक इन ऐसे कि केकी केक सर्दैने पर कि इसकी अधिक से अधिक किलो वोल्ट शंता जो दीक वाइक जाने पर केक हो जाता है ईजब इनती श्हेयर है यह द्लकॉर किया होती टेस्टिंग क्ला कि शेक करता है वो ओईल का किलो वोल्ट चेक करते हैं किता किलो वोल्ट होता है तो ट्राइस के वी से ऊपार 40 किलो वोल्ट चालीस हजार वोल्ट सेहन करने की शम्ता इस तेल में होनी चाहिए पुरान आवे है ना जो टास्वान का सेंपल लिया गया है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है